हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा लिवरपूल वर्सेस लेस्टर सिटी के बीच। मैच का वेन्यू होगा एनफील्ड एंड किक ऑफ होगा लेट नाइट 1:30 AM पे। तो लिवरपूल प्रीमियर लीग का one of the top club में काउंट होता है। ऑल्दो ये सीजन की शुरुआत लिवरपूल की बिल्कुल अच्छी नहीं रही थी, बट लास्ट कुछ प्रीमियर लीग मैचेस से लिवरपूल वापस ट्रैक में आ चुकी है, वापस अपनी उन्होंने बेस्ट फॉर्म पकड़ ली है। बात की जाए लेस्टर सिटी की, शुरुआत लेस्टर की भी बिल्कुल अच्छी नहीं रही थी। स्टार्टिंग 2-3 मंथ में प्रीमियर लीग में सबसे बॉटम में थे, लेकिन रिसेंट कुछ मैचेस में लेस्टर ने भी अपनी फॉर्म वापस से पकड़ी है। बट जो लास्ट मैच हुआ उसमें वापस से लेस्टर बुरी तरह से न्यू कासल से यहाँ पे हार के आई है। तो लिवरपूल ओवरऑल एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है एज कंपेयर टू लेस्टर। दूसरा अपने घर में खेल ली और फॉर्म भी अच्छी है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए इस मैच में ये कहना सेफ रहेगा कि लिवरपूल ही एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। तो अभी हम स्मॉल लीग में लिवरपूल को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। 5200 के आसपास सब वाला चैनल आपको मिल जाएगा, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए आप मेरे Telegram Channel से। अब मैं आपको दिखाता हूँ पॉइंट्स टेबल। तो लिवरपूल फिलहाल 6 पोजीशन में है। ऑल्दो ये टाइटल रेस से मोस्ट प्रोबेबली बाहर हो गए, लेकिन टॉप 4 में फिनिश करने का अभी भी अच्छा मौका है। 15 में अपने 7 मैच जीते हैं, 4 ड्रॉस 4 लॉसेज हैं, 31 गोल स्कोर किए, 18 गोल कंसीड किए और 25 इनके पॉइंट है। वहीं लेस्टर एक मिड टेबल में 13 पोजीशन में, 16 में 5 मैच जीते हैं, 2 ड्रॉ 9 लॉसेज हैं, 25 गोल स्कोर किए लेकिन 28 गोल कंसीड भी कर दिए और 17 इनके पॉइंट है। बाकी आप टेबल देख के भी समझ गए होंगे दोनों टीम्स के बीच का गैप। अब मैं आपको दिखाता हूँ दोनों का लास्ट मैच कैसा रहा। तो लेस्टर अपने लास्ट मैच में अपने घर में ही 3-0 के मार्जिन से बुरी तरह से न्यूकासल से हारी, जबकि लिवरपूल ने जो अपना लास्ट प्रीमियर लीग मैच हुआ उसमें अवे जाके 3-1 से एस्टन विला को हराया। मो साला, वैन डाइक और बच्चेटिक ने एक एक गोल मारा। इसके अलावा रॉबर्टसन और मो साला का एक एक असिस्ट था। बाकी मैंने बता दिया फेवरेट लिवरपूल है, तो अभी हम स्मॉल लीग में लिवरपूल को ही बैक करने वाले हैं। तो अब मैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे आ जाता हूं। पहले लिवरपूल की बात करते हैं, ये फेवरेट है। अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं 7 प्लेयर लिवरपूल के पिक करूंगा स्मॉल लीग में। तो लिवरपूल के लिए Diogo Jota, Luis Diaz, Arthur, Bobby Firmino और जेम्स मिलनर बाहर है। इनकी प्रोबेबल 11 देखते हैं। एलिसन बेकर इनके गोलकीपर होंगे, 4 इनके डिफेंडर होंगे अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, मैतिप, वैन डाइक और एंडी रॉबर्टसन। फिलहाल इस मैच में अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं लिवरपूल को करूंगा, उनके घर में अच्छा क्लीन शीट का चांस है। तो अभी मैं मैक्सिमम डिफेंडर लिवरपूल के पिक कर रहा हूं। मैं फिलहाल चारों को पिक कर रहा हूं, लेकिन अगर आप 4 नहीं पिक कर रहे, एक एक्स्ट्रा टैकल ले आ रहे हैं, तब भी आप मिनिमम 3 डिफेंडर लिवरपूल के श्योरली पिक कर लेना। फिलहाल मैं चारों के चारों के साथ जा रहा हूं, लेकिन अगर आपको कोई 3 पिक करने हैं आप मैतिप ड्रॉप करके बाकी तीनों पिक कर सकते हैं, क्योंकि अलेक्जेंडर आर्नोल्ड और रॉबर्टसन तो कभी भी इस पोजीशन से गोल असिस्ट कर सकते हैं। ऑल्दो अलेक्जेंडर आर्नोल्ड इस सीजन बहुत ज़्यादा अच्छी फॉर्म में नहीं है, लेकिन धीरे धीरे वापस से अपने बेस्ट में आते हुए दिखाई दे रहे हैं और सारे कॉर्नर की फ्री किक लेते हैं। रॉबर्टसन बहुत ज़्यादा अच्छी फॉर्म में है। इनफैक्ट लास्ट मैच में जो इन्होंने असिस्ट दिया था ना, उसके बाद ये पूरे प्रीमियर लीग में all time leading assist getter वाले डिफेंडर बन गए और इस सीजन में इन्होंने ऑलरेडी पांच असिस्ट कर दिए हैं। तो रॉबर्टसन बहुत अच्छी फॉर्म में है। वैन डाइक ने भी लास्ट मैच में ऑलरेडी हेडेड गोल मारा है, हेडर में कभी भी गोल लगा सकते हैं और पासेस और डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं। इस वजह से इन तीनों को तो मैं श्योरली पिक करूंगा। किसी एक को ड्रॉप करना आप मैतिप कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं चारों को पिक करके चल रहा हूं। अब मिडफील्ड में थियागो, फाबिन्हो और हेंडरसन खेलेंगे। यहाँ पे चेंज क्या हो सकता है, हेंडरसन के प्लेस में कर्टिस जोन्स या हार्वी इलियट में कोई एक अंदर आ सकता है। फिलहाल मैं एज्यूम कर रहा हूँ यही मिडफील्ड होगी। अभी के लिए मैंने हेंडरसन और फाबिन्हो दोनों को इग्नोर किया है। हेंडरसन के मिनट्स भी अश्योर नहीं है और कोई बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुल परफॉर्मेंस भी नहीं आया। फैबिनियो ठीक ठाक है, बिना गोल असिस्ट अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैंने फैबिनियो को भी पिक नहीं किया। अभी मैं मिडफील्ड में थियागो को प्रीफर कर रहा हूँ। थियागो एक ऐसे प्लेयर है जो आपको बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे खासे Fantasy पॉइंट दे सकते हैं। हर चीज़ ये करते हैं, passes, chance create, goal, assist, defensive work. इस वजह से थियागो एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो मैं मिडफील्ड में इनको श्योरली पिक करके चल रहा हूँ। अब लेफ्ट विंग में ऑक्सलेड चैम्बरलेन खेल रहे हैं, इनके मिनट्स एश्योर नहीं है, प्लेयर तो ठीक ठाक लगते हैं मुझे, लेकिन बहुत ज़्यादा सेफ नहीं रहेंगे, अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ। अगर इनके प्लेस में खेलते हैं, एक प्लेयर है फाबियो करवालियो नाम के, आप उन पर पॉइंट ले सकते हैं, बीच बीच में वो गोल मार देते हैं, लेकिन फिलहाल मैं उनको भी पिक नहीं करूंगा अगर स्टार्ट करते हैं, क्योंकि वो भी एक रिस्की पिक हो जाएंगे। बाकी Salah must pick, Darwin Nunez must pick. Salah के बारे में बताने की जरूरत नहीं है, लास्ट कई सीजन से लिवरपूल के टेलिस्मैन मेन प्लेयर यही है। इस सीजन भी स्टार्ट में फॉर्म में नहीं थे, लेकिन अब फॉर्म में वापस आ गए हैं। सात गोल चार असिस्ट कर चुके हैं, पेनल्टी टेकर भी यही है, तो safe and default captaincy option बन जाएंगे इस मैच में मो साला। नूनेज, अगर आपने लास्ट मैच देखा होगा ना, ऑल्दो अगर ऑन पेपर देखें इनका एक भी गोल नहीं आया, लेकिन इन्होंने बहुत ईजी ईजी चांसेस मिस किए। अगर ये उन सभी चांसेस को कन्वर्ट कर देना, न्यूनेज की हैट्रिक होती। तो जिस तरह के न्यूनेज टच में नजर आ रहे हैं, बस एक चीज ही लैक कर रहा है, वो है फिनिशिंग। अगर ये फिनिशिंग में और इंप्रूवमेंट लाते ना, ये बंदा आपको हर दूसरे तीसरे मैच में हैट्रिक मारते हुए दिखाई देगा। मेरे अकॉर्डिंग हालैंड जैसा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, जिस तरह का ये प्लेयर है, जिस तरह की पेस है, स्किल्स है। तो फिलहाल I think it's just a matter of time कि न्यूनेज से आपको एक बड़ा स्कोर देखने को मिलेगा, जैसे दो या तीन गोल वाला। तो मैं न्यूनेज को फिर से बैक करूंगा और मोस्ट प्रॉब्ली मैं इनको साला के अलॉन्ग साइड इस मैच में वाइस कैप्टन भी करने वाला हूं। तो ये लिवरपूल की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी साला लेंगे और ये मैंने लिवरपूल के लिखे हैं इस सीजन के प्रीमियर लीग के स्टैट, आप ये स्टैट देख लेना। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। फिफ्टी टू हंड्रेड के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिए आप मेरे Telegram Channel से। अब मैं आपको लेस्टर की बात करते हैं, तो लेस्टर के लिए जेम्स मेडिसन डाउटफुल है, जो बहुत बड़ा लॉस होगा, इनके मेन प्लेयर हैं, मोस्ट प्रोबेबली स्टार्ट नहीं करेंगे। इसके अलावा इवेंस, प्रेट, रिकार्डो परेरा और ब्रायन बटरन भी इस मैच में बाहर हैं।
तो लेस्टर की प्रोबेबल इलेवन कुछ ऐसी हो सकती है। डैनी वार्ड इनके गोलकीपर होंगे। आई थिंक लिवरपूल ज़्यादा इनको टेस्ट करेगी, ज़्यादा अटैक करेगी, तो वार्ड हमें अच्छे खासे सेव करके दे सकते हैं। मैं गोलकीपर इनको ही पिक कर रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर है, कस्टानिया, वाउट फायस, अमाटी और लूक थॉमस। फिलहाल अभी मैं यहाँ से एक डिफेंडर ले आ रहा हूँ, लेकिन आप चाहे तो सारे डिफेंडर स्किप भी कर सकते हैं। इन केस अगर लिवरपूल इनको चार पांच गोल मार के थ्रेश करती है, हो सकता है कुछ कुछ डिफेंडर टेन या फाइव से भी कम पॉइंट दे, बट यहाँ पे एक या दो अच्छे ऑप्शन है, जैसे कस्टानिया मेरी नंबर वन चॉइस है, अभी मैं इनको भी कर रहा हूँ। डिफेंसिव वाइज भी अच्छे हैं और जरूरत पड़ने पर अटैकिंग रिटर्न भी दे सकते हैं, इस वजह से मैं कस्टानिया के साथ जा रहा हूँ। लेकिन अगर आपको एक से ज़्यादा पिक करने हैं या आपको इनको पिक नहीं करना है, लूक थॉमस और फाइज भी एक डिसेंट ऑप्शन है, ये भी डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं, बट फिलहाल मैं सिर्फ कस्टानिया को ही पिक करके चल रहा हूँ। ड्यूसबेरी हॉल आप इग्नोर कर सकते हैं, थोड़ा सा अटैकिंग मिडफील्ड में जरूर खेलते हैं लेकिन कंसिस्टेंट नहीं है। सुमारे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, इनके प्लेस में एनडीडी खेले वो भी डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन मैं अभी के लिए इनको भी इग्नोर कर रहा हूँ क्योंकि इनसे भी मुझे और ज़्यादा बेटर ऑप्शन मिल रहा है। बट आपको लगता है कोई अटैकर फ्लॉप जाएगा या आप डिफेंडर पिक नहीं करना चाहते तो सुमारे एनडीडी जो भी खेलेगा वो आपके लिए एक डिसेंट ऑप्शन हो सकते हैं। फिलहाल मैं टिलेमंस को पिक कर रहा हूँ जो बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे खासे पॉइंट देते हैं। अगर वार्डी नहीं खेले पेनाल्टी भी लेंगे और ओपन प्ले से भी ये गोल असिस्ट करने में केपेबल है और कॉर्नर किक फ्री किक भी ले रहे हैं। इस वजह से मेडिसन के एब्सेंस में टिलेमंस मिडफील्ड में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं लेस्टर के लिए। मैं अभी के लिए इनको पिक करके चल रहा हूँ और मेरे दूसरे प्लेयर मिडफील्ड से रहेंगे हार्वी बार्न्स। बार्न्स छह गोल ऑलरेडी स्कोर कर चुके हैं, बहुत अच्छे गोल स्कोरर है, लेकिन दिक्कत क्या है ना, ये कंसिस्टेंट नहीं है। एक मैच में गोल मारते हैं फिर अगले में फ्लॉप होते हैं, फिर गोल मारते हैं और ये बिना गोल असिस्ट बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं देते हैं। बट मैं अभी के लिए बार्न्स पे ट्रस्ट कर रहा हूँ क्योंकि अच्छे गोल स्कोरर है, फिनिशिंग वगैरह अच्छी करते हैं, इस वजह से मैं टिलेमंस के अलॉन्ग साइड बार्न्स को पिक करके चल रहा हूँ। फॉरवर्ड में डाका खेलेंगे। डाका का ऐसा है, पिछले मैच में 45 मिनट में ही सब्स्टिट्यूट हो गए थे, चांसेस वगैरह मिलते हैं लेकिन काफी मिस करते हैं। आपको ट्रस्ट है पिक कर लेना, लेकिन अभी मैंने पिक नहीं किया। हाँ अगर जेमी वार्डी खेले वो एक शोली ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल अगर डाका खेले मेरे को इनकंसिस्टेंट लगता है, मैंने अभी के लिए पिक नहीं किया। आयोजी परेज भी मैं इग्नोर कर रहा हूँ, लेकिन ये बीच बीच में डिफेंसिव पॉइंट दे देते हैं तो एक ऑप्शन हो सकता है, लेकिन फिलहाल मैंने इनको भी इग्नोर किया है। तो ये लेस्टर सिटी की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। जो मैं चार प्लेयर पिक कर रहा हूँ, मैं गोलकीपर, डिफेंस में कस्टानिया और मैं टिलेमंस और हार्वी बार्न्स को पिक करके चल रहा हूँ। पेनाल्टी अगर वार्डी के स्टार्ट करे वो लेंगे, वार्डी के एब्सेंस में मोस्ट प्रॉब्ली टिलेमंस ही लेंगे। और ये मैंने लेस्टर के सीजन के प्रीमियर लीग के स्टैट लिखे हैं। अभी जो मेरी prediction है इस मैच की, मैं एक थ्री वन या एक टू नील लिवरपूल विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। आई थिंक लिवरपूल यहाँ पे एक क्लियर कट अपने घर में फेवरेट टीम होने वाली है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने डैनी वार्ड लिया है लेस्टर के, चारों मैंने लिवरपूल के डिफेंडर ले लिए, वैन डाइक, अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, रॉबर्टसन और मैतिप, और यहाँ मैंने पिक किया कस्टानिया को। अब अगर आपको लग रहा है एक एक्स्ट्रा मिडफील्डर या अटैकर ले आना चाहिए तो मैटिप हटा के आप ऑक्सलेड चैम्बरलेन या करवालियो में जो भी खेला उन पे पॉइंट ले सकते हैं, या अगर हार्वी इलियट खेलते हैं उन पे पॉइंट ले सकते हैं। मिडफील्ड में मैंने थियागो अल्कंटारा लिए, टिलेमंस और मैंने हार्वी बार्न्स को पिक किया। फॉरवर्ड में मैंने साला और नुनेज को पिक किया है।
कैप्टनसी के सेफ ऑप्शन साला ही रहेंगे। वाइस कैप्टनसी में मेरे पास सबसे सेफेस्ट ऑप्शन है नूनेज, लेकिन जिस तरह की फॉर्म में रॉबर्टसन है आप इनको भी दे सकते हैं, या आप अलेक्जेंडर आर्नोल्ड पे ट्रस्ट करते हैं इनको भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। दूसरा आपको लगता है डाका या वार्डी में जो फॉरवर्ड में खेलेगा अच्छा करेगा, कस्टानिया वाले प्लेस में आप उसे एक फॉरवर्ड को भी पिक कर सकते हैं लेस्टर सिटी से। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।